भले ही वो आंसर जीरो सेंटीमीटर आ रहा हो, पर है तो वो centimetre. Three centimetre minus three centimetre is equal to zero centimetre. Centimetre में हम इंटरेस्टेड हैं। ऑल राइट ना, यहाँ पर एक ऐसा क्वेश्चन लिया जा सकता है कि v है ए अब ऐसा कुछ ऐसा, ये एक क्वेश्चन है। ये v velocity है, स्मॉल v velocity के लिए होता है, बड़ा v volume के लिए होता है, आयतन के लिए। तो ये वेग है, v एक वेलोसिटी है, v एक वेलोसिटी है और t एक टाइम है। बस अब हमें a, b और c के Dimensions बताने हैं। V एक वेलोसिटी है और t एक टाइम है, हमें a, b और c की विमाएं बतानी है। सबसे पहले तो मैं ये c से शुरू करता हूँ। मेरा कहना है c time में ऐड हो रहा है ना, तो टाइम में केवल टाइम ही ऐड हो सकता है, समय में केवल समय ही ऐड हो सकता है। c time में ऐड हो रहा है तो c भी जरूर टाइम है। और अगर ये टाइम है तो मैं टाइम प्लस टाइम को भी टाइम लिखूंगा। मैं अपनी इक्वेशन को ऐसा लिख लूंगा, टाइम प्लस टाइम भी एक टाइम होगा। जो चीजें ऐड हो सकती हैं उनको एक ही टर्म से रिप्लेस करिए। टाइम प्लस टाइम भी एक टाइम ही होगा। Dimensions के लिहाज से बात कर रहे हैं, मैग्नीट्यूड की तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं। तो अब हमारा ये कहना भैया ये ए भी वेलोसिटी है और ये पूरा बी बाई टी भी वेलोसिटी है। अगर ए की बात करें कोई हमसे तो हम स्क्वायर ब्रैकेट में ए को बोलेंगे एल टी माइनस वन, और अगर B by T, B by T भी एल टी माइनस वन है। ये पूरी चीज भी एक वेलोसिटी है, ये पूरी चीज भी एक वेलोसिटी है। और अब इससे b को आप निकाल सकते हैं, b को निकाल सकते हैं L one T minus one plus one, तो b खाली एल वन आ जाएगा। ये है टाइम। अगर आप c को टाइम में ऐड कर रहे हो तो ये भी जरूर एक टाइम है, क्योंकि टाइम में टाइम को ही केवल ऐड किया जा सकता है। और उसके बाद अगर ये वेलोसिटी है, वेग है, तो ये भी वेलोसिटी है और ये पूरा भी वेलोसिटी है। इस तरह से बातें की जाती हैं। एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन ले लेते हैं। ये ऐसा है, P plus A by V square into V minus B is equal to R T. Heat में कुछ एडवांस डिस्कशन के समय ये फॉर्मूला आपके सामने आएगा। खैर ये P जो है वो प्रेशर है, P जो है वो दाब है, प्रेशर है, और V जो है वो वॉल्यूम है, आयतन है। बाकी सब कुछ कुछ कॉन्स्टेंट्स है। A क्या है, B क्या है, आ, यही हमें निकालना है। R और T भी कुछ कांस्टेंट हैं, उन्हें छोड़ दीजिए, उनके बारे में हम बात नहीं कर रहे। तो अब सबसे पहले B के Dimensions निकालते हैं। इस ब्रैकेट के अंदर देखें तो जो माइनस हो रही हैं दो चीजें वो डायमेंशनली सेम होंगी। वॉल्यूम में से वॉल्यूम को ही घटाया जा सकता है। इसका मतलब B के डायमेंशन वॉल्यूम के हैं, आयतन के हैं, एल क्यूब है। एक ब्रैकेट में जो दो चीजें आ रही हैं वो सब डायमेंशनली सेम है, तभी एक ब्रैकेट के अंदर आई हैं। इसी प्रकार अगर मैं इसकी बात करूं तो ये प्रेशर है, तो पूरा का पूरा ए बाय we square जो है वो प्रेशर है, खाली ये नहीं, पूरा ये प्रेशर है, दाब है। प्रेशर फोर्स अपॉन एरिया होता है, बल बटे क्षेत्रफल होता है। प्रेशर के डायमेंशन हम ये निकाल ही चुके हैं, तो वॉल्यूम एल क्यूब ले लेते हैं, एल क्यूब का स्क्वायर ले लेते हैं वॉल्यूम को, और इस तरह से अब ये एल का पावर सिक्स बन के वहां चला जाएगा, ये हो जाएगा एम वन। एल के सारे पद में एक साथ लिखूंगा तो माइनस वन प्लस सिक्स लिखूंगा और ये टी माइनस टू लिखूंगा। एल के सारे टर्म्स एक साथ लिखने हैं, बस ये खास बात आप ध्यान दीजिए, ये ए के डायमेंशन आ गए। प्रेशर में खाली प्रेशर ही ऐड हो सकता है, तो ये पूरी की पूरी चीज, ये पूरी की पूरी चीज जरूर प्रेशर है, ये पूरी की पूरी चीज जरूर प्रेशर है। ए बाई we square जो है ना, ए बाई we square वो प्रेशर है। ऑलराइट, तो ए के ए के डायमेंशन थोड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, ध्यान दीजिए। हालांकि एग्जामों में ऑलरेडी बहुत बार आ चुका है, तो अब इस क्वेश्चन के डायरेक्ट आने के चांसेस थोड़े कम तो हैं, पर फिर भी इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। दो स्टार तो हम ए के डायमेंशंस के ऊपर दे ही देते हैं, याद कर सकते हैं तो रट लीजिए, नहीं तो फिर कई बार इस सवाल को सॉल्व करिए ताकि वो डेरिवेशन के स्टेप्स ही करीब करीब आपको याद हो जाए। ए बाई we square को प्रेशर बोलिए, प्रेशर के डायमेंशन याद हो तो अच्छा है, M one L minus one T minus two. Anyway, तो इस तरह से principle of homogeneity of dimensions हमने पढ़ लिया, और अब हम आपको पढ़ा रहे हैं एप्लीकेशंस, डायमेंशनल एनालिसिस की एप्लीकेशंस, विमीय विश्लेषण के अनुप्रयोग। एप्लीकेशन में नंबर वन सबसे पहले तो हम यही देखते हैं, to determine dimensions of unknown quantity. एक क्वांटिटी हमको उसके Dimensions नहीं मालूम, हमें उसके Dimensions निकालने हैं। तो हमको सबसे पहले कोई एक ऐसा फॉर्मूला सोचना होगा जिसमें वह राशि आती हो। एक ऐसा फॉर्मूला सोचिए जिसमें वो अननोन क्वांटिटी आती हो। जैसे एग्जाम्पल से लेके बात करता हूँ, मुझे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी के Dimensions चाहिए, गुरुत्वीय नियतांक जी के Dimensions चाहिए। तो मैं इसमें बोलूँगा कि भाई एक ऐसा फॉर्मूला सोचिए जिसमें जी आता हो। तो एफ का ये एक फॉर्मूला शायद हमें आता है। एफ का फॉर्मूला है G M one M two by D square. F का फॉर्मूला है G M one M two by D square.
अब जिसमें जो अननोन है ना उसको आप लेफ्ट हैंड साइड पे ले आइए, अननोन को आप बाएं हाथ पे ले आइए, अननोन को लेफ्ट हैंड साइड पे ले आइए और उसके बाद बाकी सारी क्वांटिटीज के Dimensions आप पुट कर दीजिए। जो अज्ञात राशि है जी वो है F D square upon M one M two. Unknown को मैं लेफ्ट हैंड साइड पे ले आया और बाकी सबके Dimensions में डाल दूंगा तो ये अननोन के Dimensions मेरे को निकल आएंगे। ये है M one L one T minus two, ये फोर्स हो गया। डिस्टेंस ये एक लेंथ है तो ये लेंथ स्क्वायर हो गया। एम वन भी मास है और एम टू भी मास है, एम वन भी मास है और एम टू भी मास है, और हमको खाली इनके Dimensions ही लिखने हैं। अब ये एम और ये एम कैंसिल हो जाएगा, ये वाला एक एम ऊपर जाके एम माइनस वन बन जाएगा, ये एल और ये एल मैं एक साथ क्लब कर देता हूँ तो ये एल थ्री बन जाएगा और उसके बाद टी माइनस टू बन जाएगा। M minus one L three T minus two G के Dimensions होंगे। कुछ नए फॉर्मूले भी बना के ये दे सकते हैं जिसमें कोई एक आध ऐसी राशि हो जिसका नाम आपने पहले कभी सुना भी ना हो। ये फॉर्मूला तो वैसे शायद आपने सुना हो, पर ये है ई का फॉर्मूला एच न्यू। इसमें ई एनर्जी है, ये ऊर्जा है और इसको हम न्यू पढ़ रहे हैं एन यू, यह एक फ्रीक्वेंसी है, यह एक आवृत्ति है। एच हमें नहीं पता क्या है, कोई नया ही नाम लिया है। वैसे एच प्लांक्स कांस्टेंट होता है, तो क्या था, प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions निकालिए, प्लैंक्स कांस्टेंट प्लांक की विमाओं के Dimensions निकालिए। तो जो अननोन है एच मेरे लिए, मैं उसको लेफ्ट हैंड साइड पे लाता हूँ, एच हो जाएगा ई बाय न्यू, और अब मैं इनके Dimensions डाल दूंगा। एनर्जी का M one L two T minus two है और frequency one upon time period है, तो ये वहां जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। M one L two T minus two into T one, ये हो जाएगा M one L two T minus one, M one L two T minus one, ये प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions हो जाएंगे। प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions अपने आप में इंपॉर्टेंट रहे हुए हैं और इवन दो हज़ार तेरह के AIIMS में इसके Dimensions पूछे गए थे। तो दो हज़ार ग्यारह से थोड़ा पेपरों का लेवल उठा है और अगर दो हज़ार तेरह के AIIMS में ये आया है तो फिर कभी भी ये क्वेश्चन आ सकता है। ये बड़ा स्पेशल है प्लैंक्स कांस्टेंट, और फिलहाल तो आप इतना ही याद रख लीजिए कि प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions वैसे ही हैं जैसे एंगुलर मोमेंटम के। कोणीय संवेग हम बाद में रोटेशन के चैप्टर में एक टर्म पढ़ेंगे, एंगुलर मोमेंटम। एंगुलर मोमेंटम के Dimensions भी एंगुलर मोमेंटम के Dimensions भी प्लैंक्स कांस्टेंट के जैसे हैं, राइट। तो ये था एप्लीकेशंस और डायमेंशन एनालिसिस के अननोन क्वांटिटी के Dimensions हमें डिटरमिन करने हैं। इसके बाद हम यूज नंबर टू देख रहे हैं और यूज नंबर टू है to check dimensional correctness To check dimensional correctness of equations, समीकरणों की विमीय सत्यता की जांच। कोई समीकरण विमीय रूप से सत्य है या नहीं, ये हम चेक करना चाहते हैं, to check dimensional correctness of equations. Dimensional correctness के लिए हमारा ये कहना है कि भाई एल एच एस पे और आर एच एस पे अगर Dimensions एकदम सेम है, अगर एल एच एस पे और आर एच एस पे Dimensions एकदम सेम है तो ये इक्वेशन Dimensions की दृष्टि से तो सही है। अगर एल एच एस पे और आर एच एस पे डायमेंशन सेम है, अगर एल एच एस पे और आर एच एस पे डायमेंशन सेम है तो ये इक्वेशन डायमेंशनली सही है। एग्जाम्पल लेके ही आपसे बात कर पाएंगे, जैसे कि वो आपसे पूछता है कि भाई t is equal to two pi under root L upon g, कहता है बताइए ये इक्वेशन डायमेंशनली सही है या नहीं। तो डायमेंशनली सही होगी अगर एल एच एस के जो डायमेंशन है वही आर एच एस के भी डायमेंशन है। एम एल और टी के जो पावर्स यहाँ हैं वही एम एल और टी के पावर्स अगर राइट हैंड साइड पे भी हुए तो ये इक्वेशन डायमेंशनली सही कहलाएगी। तो एल एच एस के डायमेंशन तो टी है, वो तो कुछ निकालना ही नहीं है हमें, आर एच एस से निपटते हैं। आर एच एस के डायमेंशन अब हम निकालने पे आए तो हमारा कहना है कि टू पाई के तो कोई डायमेंशन नहीं है, ये तो प्योर नंबर है, इसको हटाओ। फिर L to the power one by two low, root root का मतलब स्क्वायर, स्क्वायर जब लिखते हैं स्क्वायर वर्ग तो पावर टू ऊपर आता है और स्क्वायर रूट में पावर वन बाय टू आता है, वर्गमूल में पावर वन बाय टू आता है। जी एक प्रकार का एक्सेलरेशन है, जी यानी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब ये किसी के भी कारण एक्सेलरेशन हो है तो ये एक्सेलरेशन ही, तो इसके Dimensions होंगे L one T minus two. और अब जब हम इसको निकालेंगे तो L one by two minus one हो जाएगा, टी स्क्वायर हो जाएगा। हमें ऑलरेडी देखना शुरू हो गया है कि आर एच एस के डायमेंशन खाली टी तो नहीं है, आर एच एस के डायमेंशन टी नहीं है, एल एच एस के डायमेंशन टी है। एल एच एस और आर एच एस के डायमेंशन अलग अलग हैं, एल एच एस और आर एच एस के डायमेंशन अलग अलग हैं, ये इसलिए इक्वेशन डायमेंशनली सही नहीं है, ये इक्वेशन डायमेंशनली सही नहीं है। यह हम अगला एक क्वेश्चन करते हैं और वो क्वेश्चन ये है कि इस इक्वेशन की विमीय सत्यता की जांच करिए। हमें ये चेक करना है कि इक्वेशन डायमेंशनली सही है या नहीं। आप जानते हैं जो सही फॉर्मूला होता है वो S equal to U T plus half A T square होता है। न्यूमेरिकल्स में <clears throat> जो फॉर्मूला यूज होता है <clears throat> वो U T plus half A T square होता है।
पर हमें ये इक्वेशन देके कहा है कि इसकी डायमेंशनल करेक्टनेस खाली चेक करिए, बाकी और कोई बात मत करिए। तो हम एल एच एस का डायमेंशन चेक करते हैं, ये तो एक लेंथ है तो ये एल वन आ गया। फिर आर एच एस के डायमेंशन चेक करते हैं तो ये वेलोसिटी है, एल टी माइनस वन आ गया, ये टी आ गया। फिर इसके तो कोई डायमेंशन है नहीं, a acceleration L one T minus two है और ये टी स्क्वायर है। तो आर एच एस के जो डायमेंशन आ रहे हैं उसमें ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, इधर खाली एल बचेगा। और इसी तरह इसी तरह यहाँ पर भी यहाँ पर भी ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, ये एल बचेगा। और लेंथ प्लस लेंथ तो एक लेंथ होती है, लेंथ प्लस लेंथ तो एक लेंथ होती है। अब एल एच एस और आर एच एस के डायमेंशन मैच कर गए, इसलिए ये इक्वेशन डायमेंशनली सही है, ये इक्वेशन डायमेंशनली सही है। और इसमें फिर एक बात समझ में आ रही है कि डायमेंशनली तो सही है, पर ये न्यूमेरिकल में तो सही आंसर ये कभी देगी नहीं, क्योंकि न्यूमेरिकल के आंसर तो सही तब आएंगे जब एस का formula U T plus one by three A T square हो। सॉरी, एस का फॉर्मूला अगर U T plus half A T square होगा तो न्यूमेरिकल के आंसर सही आएंगे। अभी तो ये आंसर सही नहीं देगा, और इसलिए हम समझते हैं कि जो इक्वेशन डायमेंशनली सही है, अगर Dimensions के लिहाज से कोई इक्वेशन सही भी है तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो न्यूमेरिकली सही हो। ये इक्वेशन न्यूमेरिकल्स में यूज़ नहीं की जाती। तो एक रूल हमारा ये उभर के आता है कि a dimensionally equation dimensionally correct equation is not necessarily numerically correct. वह समीकरण जो विमीय रूप से सत्य है वह आवश्यक नहीं है कि वह सांख्यिकीय रूप से भी सत्य हो। जो इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है वो न्यूमेरिकली करेक्ट हो ये ज़रूरी नहीं है, परंतु इसका जो कन्वर्स है, इसका जो उल्टा है, वो पूरी तरह सही है। यानी अगर हम ये जानते हैं कि एक इक्वेशन न्यूमेरिकली करेक्ट है और वो इक्वेशन न्यूमेरिकल्स में यूज होती है, तो फिर ये तय है कि वो Dimensions के लिहाज से भी सही होगी। अगर एक इक्वेशन न्यूमेरिकल्स में यूज हो रही है तो वो दुनिया की हर कसौटी पे खरी उतरी होगी, तो वो डायमेंशनली भी सही होगी। अगर एक इक्वेशन एक भी एंगल पे गलत पाई जाए तो वो साइंस उसे थोड़ी ना एक्सेप्ट करेगी। वो हर पूरी फुल प्रूफ होनी चाहिए, हर एंगल से हर लिहाज से वो सही होनी चाहिए, तभी आप उसे न्यूमेरिकल्स में यूज़ करते हैं। यानी रूल ये है कि numerically correct equation is definitely dimensionally correct as well. वह समीकरण जो सांख्यिकीय रूप से सत्य है वह विमीय रूप से भी सत्य है। इस बात का हम उपयोग करेंगे अगले क्वेश्चन में। ये मैं कह रहा हूँ कि ये एक इक्वेशन है जो वास्तव में न्यूमेरिकल्स में यूज होती है। हो सकता है आप में से कुछ इस इक्वेशन को जानते हो, नाइन्थ में मोशन के चैप्टर में थोड़ा बहुत इसका जिक्र कभी कभी लोग कर लेते हैं, कुछ टीचर्स।
मोशन से रिलेटेड है बस, और ये इक्वेशन न्यूमेरिकल में यूज होती है, इतना ही फिलहाल मैं आपको बता रहा हूँ। मेरा कहना है ये इक्वेशन न्यूमेरिकल में यूज होती है, तो आप इसमें इसके Dimensions बताइए। ये क्या है मुझे नहीं पता, ये क्या है ये भी मुझे नहीं पता, पर ये मुझे पता है, ये वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी, प्रारंभिक वेग। इसके dimensions L one T minus one है, तो जो इसके Dimensions हैं जरूर वही सबके भी होंगे। इस इक्वेशन में हर टर्म के Dimensions वेलोसिटी हैं। इसको नहीं पहचानते, इसको नहीं पहचानते, ये तो अकेला है ना, इसकी बात करिए, ये वेलोसिटी है। अगर ये वेलोसिटी है और ये इक्वेशन सही है तो फिर ये भी वेलोसिटी और ये भी वेलोसिटी है, क्योंकि एक इक्वेशन में वे टर्म जो प्लस या माइनस या इक्वल टू साइन से सेपरेटेड रहते हैं वो सब डायमेंशनली सेम होते हैं, राइट। इसके बाद मैं Dimensions की अपनी अगली एप्लीकेशन आपको पढ़ा रहा हूँ और वो है कन्वर्जन्स। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर आप बिल्कुल चार स्टार दे सकते हैं। एक सिस्टम ऑफ से conversion from one system of unit, one system of unit to another system, काफ़ी ज़्यादा इसकी आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए, काफ़ी प्रैक्टिस करनी चाहिए, काफ़ी यूजफुल है ये। Conversion from one system of unit to another system. जैसे मेरे को वही है कि वन न्यूटन को बताना है कि कितने डाइन है, वन न्यूटन टेन का पावर फाइव डाइन है, और हम यहाँ ये सब अब प्रूव करेंगे। आप एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में जा रहे हैं तो इस बात का, इस फॉर्मूले का उपयोग करिए। आप सेम वैल्यू को अलग सिस्टम में एक्सप्रेस कर रहे हैं, सेम वैल्यू को अलग Units में एक्सप्रेस कर रहे हैं। अब हमें नए सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू चाहिए। मैं तो इसे इस तरह लिखना पसंद करता हूँ, N old into U old is equal to N new into U new. हमें नए सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू चाहिए, हम सेम चीज को दूसरे Units में एक्सप्रेस कर रहे हैं, तो हमें बस उसकी नए सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू सांख्यिकीय मान चाहिए। तो ये फॉर्मूला है, इससे एन न्यू आप निकाल लेंगे, N old N old into U old upon U new. ये ये हमारे लिए कन्वर्जेंस के लिए हम इस फॉर्मूले पे बार बार आया करेंगे। इस फॉर्मूले को आप ध्यान दीजिए, चाहे तो डिराइव करिए चाहे ध्यान दीजिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह रहेगी कि यह पहचानिए कि ओल्ड क्या है और नया क्या है। ओल्ड यानी वो जिसमें आपको पहले से न्यूमेरिकल वैल्यू दी गई है। ये बात आप अलग से लिख लीजिए, बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस पे चार स्टार फिर लगा दीजिए कि old is that system in which the numerical value is given.
जिस सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू दी है, जिसमें हमें कुछ पता है, वो तो हमारे लिए पुराना ही हो गया, जो नहीं पता, जो निकालना है वो नया है। ओल्ड का बड़ा खेल है, ओल्ड वाली बात आप ध्यान से पकड़ लेंगे तो सवालों में आपसे गलती नहीं होगी। जैसे अगर मैं कह रहा हूँ one newton is equal to x dyne, ये निकालना है आपको, तो ये जो न्यूटन है इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू आपको पता है, इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू आपको निकालनी है। तो अब की बार ओल्ड यानी एम के एस सिस्टम जो है वो ओल्ड है, और जिसमें नहीं पता है सी जी एस वो हमारे लिए न्यू है। देखते हैं इस कन्वर्जन को कैसे करेंगे। पहले मैं आपको ये वापस आगे बता रहा हूँ कि एन न्यू का आगे क्या करते हैं, ये एन ओल्ड है, और Units का रेशियो कैसे निकालते हैं। Units का रेशियो मुझे निकालना है, Units तो Dimensions में छुपी ही होती हैं, तो M old upon M new to the power A घात A, L old upon L new to the power B, और T old upon T new to the power C. मुझे Units में तो मुझे Units का रेशियो चाहिए था, U old by U new, और यूनिट तो एम एल टी में छुपी ही होती है, तो Units का रेशियो निकालने के लिए मैंने इनका रेशियो निकाल लिया। जहाँ ए बी सी क्या है, जिस क्वांटिटी की आप बात कर रहे हैं ए बी सी उसके Dimensions है। अगर मैं फोर्स की बात कर रहा हूँ तो ये है M one L one T minus two. यानी जब आप इस न्यूमेरिकल को करेंगे ना, अगर कन्वर्जन का आप न्यूमेरिकल करेंगे तो सबसे पहले तो अलग से लिख लीजिएगा कि ओल्ड क्या है और न्यू क्या है, फिर जिस क्वांटिटी की आप बात कर रहे हैं उसके Dimensions लिख लीजिएगा। अगर आप फोर्स की बात कर रहे हैं तो M one L one T minus two लिख लीजिए, ए बी सी इस तरह से आपके डिसाइड हो गए। फिर आपको कायदे से तो पूरी लिस्ट बनानी चाहिए कि एम ओल्ड क्या है, एल ओल्ड क्या है, टी ओल्ड क्या है। मतलब एम ओल्ड यानी एम के सिस्टम में है ना, मैं इनकी पूरी लिस्ट बना ही लेता हूँ। ये क्वेश्चन मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। क्वेश्चन ये है one newton is equal to x dyne. इस सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू पता है तो old is equal to M K S system, जो एम के एस है वो ओल्ड है, यानी एम ओल्ड, एल ओल्ड और टी ओल्ड जो है मेरे लिए वो मास, केजी, लेंथ मीटर और टाइम सेकेंड। फिर इसी तरह मैं न्यू बनाता हूँ, जो न्यू है वो सी जी एस सिस्टम है जिसमें मुझे न्यूमेरिकल वैल्यू पता है निकालनी है, जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यू मुझे निकालनी है वो मेरे लिए नया है। तो अब एम न्यू, एल न्यू और टी न्यू, इसकी मैं बाकायदा पहले लिस्ट तैयार कर रहा हूँ। तो सी जी एस का मास जो है वो ग्राम है, ये सी जी एस की लेंथ जो है वो सेंटीमीटर है और टाइम जो है वो सेकंड है। अगर ऐसी आप लिस्ट बना लें तो थोड़ी हेल्प मिल जाएगी। एक्स को अब मैं लिख रहा हूँ, एक्स को लिख रहा हूँ मैं वन इंटू ये, M old upon M new to the power one, L old upon L new to the power one, क्योंकि फोर्स के dimensions M one L one T minus two है ना, और T old upon T new to the power minus two. ध्यान दीजिए, ये वो न्यूमेरिकल वैल्यू है जो आपको निकालनी है, ये वो न्यूमेरिकल वैल्यू है जो आपको दी है। फिर ऊपर सारी ओल्ड की चीज़ें आएंगी, नीचे सारी नई चीज़ें आएंगी, और जिस क्वांटिटी की आप बात कर रहे हैं उसके Dimensions यहाँ पर आएंगे। ये आपको ध्यान देना है। कन्वर्जेंस आप बिना इस मेथड के भी कर सकते हैं, पर इसी मेथड को फॉलो करिए, लॉन्ग रन में ये आपको ज़्यादा काम आएगा। लॉन्ग रन में ये मेथड आपको ज़्यादा लाभ देगा। तो x की वैल्यू आएगी वन, x की वैल्यू है वन। फिर मास देखिए, ये है केजी और ये है ग्राम, तो kg upon gram to the power one. फिर लेंथ देखिए, लेंथ हो गई metre upon centimetre to the power one. और टाइम को तो लिखने का फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये भी सेकंड है और ये भी सेकंड है, तो ये कैंसिल हो जाएगा। खैर ये है x is equal to one, kilogram की जगह लिख दीजिए थाउजेंड ग्राम अपॉन ये ग्राम, मीटर की जगह लिख दीजिए हंड्रेड सेंटीमीटर अपॉन ये सेंटीमीटर, और ये तो वन का पावर माइनस टू आ जाएगा। अब ये ग्राम ग्राम कैंसिल हो गया, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, x की वैल्यू आ गई टेन का पावर फाइव, यानी one newton is equal to ten का पावर फाइव डाइन। ये कन्वर्जन हो गया, वन न्यूटन is ten का फाइव डाइन ये है। इसको क्लियर करने के लिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, एक एग्जाम्पल और लेते हैं कि वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर पांच स्टार दे दिए जाएं। One gram per centimetre cube is equal to x K G per metre cube. ये x हमें निकालना है। हम समझ रहे हैं शायद कि हम जिस राशि की बात कर रहे हैं, जिस क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, वो है डेंसिटी, क्योंकि ये मास अपॉन वॉल्यूम है। हम डेंसिटी की बात कर रहे हैं। हम डेंसिटी के Dimensions निकाल लेते हैं सबसे पहले। तो जो Dimensions हैं वो है M one L minus three, mass upon volume है ना, द्रव्यमान बटे आयतन, Dimensions है M one L minus three. तो मैं, और ये मुझे पता है कि ओल्ड क्या है, ओल्ड यानी सी जी एस है आपकी बात, जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यू पता है वो ओल्ड है, और जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यू निकालनी है मुझे वो ऐसा है। कभी कभी ये तो बिल्कुल ही नए नाम दे देते हैं कि किसी नए सिस्टम में हम फोर्स को जैसे आ, ये न्यूटन की जगह ऐसा मान लेते हैं, या जूल की जगह वो ऐसा कुछ मान लेते हैं, ये बोलते नए सिस्टम में वर्क की यूनिट ये है, तो वो खैर कुछ भी किया जा सकता है। सवाल आप गाइड से प्रैक्टिस करेंगे, फिलहाल तो आप बेसिक पकड़ लीजिए बस। तो ओल्ड और न्यू हम तैयार हैं। अब x की वैल्यू आएगी one into old mass, old mass यानी ये ग्राम, और फिर न्यू मास यानी किलोग्राम का पावर वन, क्योंकि मास के ऊपर पावर वन है। फिर इसी तरह से length, old length, old length जो है वो सेंटीमीटर है, और जो नई लेंथ है वो मीटर है, to the power minus three. ये ये हमें निकालना है। ये ओल्ड सिस्टम में न्यूमेरिकल वैल्यू हमें दी है, ये ओल्ड मास ये है और ओल्ड लेंथ ये है, ओल्ड मास ये है, ओल्ड लेंथ ये है, न्यू मास ये है और न्यू लेंथ ये है। यहाँ से भी हम पकड़ सकते थे क्योंकि Dimensions डेंसिटी के वन माइनस थ्री हैं, तो यहाँ वन माइनस थ्री लिख दिया। अब मेजर काम हो चुका है, जो डिसीजन मेकिंग थी उसका काम हो चुका है। अब सिर्फ मैकेनिकल दो चार स्टेप्स बाकी हैं। थोड़ा पेशेंस रखेंगे तो ये स्टेप्स में आपसे सिली मिस्टेक नहीं होगी। और यहाँ तक आते आते आप चिंता करने लगेंगे कि बहुत टाइम निकल गया, तो फिर कोई सिली मिस्टेक जरूर हो जाएगी। लर्निंग स्टेज में अपने ऊपर कोई प्रेशर ना रखें, अभी आप एग्जाम हॉल में नहीं बैठे हैं। लर्निंग स्टेज में प्रेशर कम रखेंगे तो आंसर्स आएंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और फिर ऑटोमेटिकली स्पीड बढ़ जाएगी। तो थोड़ा पेशेंस अपने अंदर रखिए। किलोग्राम है हजार ग्राम और मीटर है hundred centimetre to the power minus three. अब देखते हैं इसको, तो ये ग्राम ग्राम कैंसिल हो गया, ये सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, एक्स के लिए वैल्यू आ गई वन, फिर ये हो गया वन अपॉन हंड्रेड, और उसके बाद ये हो गया, ये सॉरी थाउजेंड है ये पर, और ये है one upon hundred to the power minus three. Right, निकालते हैं ये क्या आ रहा है, आराम से, काफ़ी आराम से निकालते हैं। ये ऊपर जाके हम लिख सकते हैं टेन का पावर माइनस थ्री, ये ऊपर जाएगा तो जाएगा टेन का पावर माइनस टू और माइनस थ्री, तो हो जाएगा टेन का power minus three into x to the power m to the power n है ना, तो ये ऐसा कुछ हो गया, minus two into minus three is plus, ये हो जाएगा टेन का power minus three into ten का पावर सिक्स, और ये हो गया ten to the power three. यानी फाइनल फैसला ये आ गया कि one gram per C C, centimetre cube को हम सी सी भी कहते हैं, और this is equal to thousand K G per metre cube. हद से ज़्यादा यूजफुल ये यूनिट है, इस पर बहुत गौर करिए, बहुत फोकस करिए, जितना ज़्यादा याद कर सकते हैं करिए। One gram per centimetre cube is equal to thousand K G per metre cube. ध्यान दीजिए, इंपॉर्टेंट है, याद करिए। ये बड़ा स्पेशल इसलिए है, इसमें सिली मिस्टेक के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि कभी भी अचानक आपको लगेगा कि यार ये केजी वाली चीज़ तो बड़ी होती है, ये तो एमकेएस यूनिट है और एमकेएस यूनिट बड़ी होती है और बड़ी यूनिट में आंसर छोटा आना चाहिए, ऐसा नहीं है। ये बड़ी यूनिट है ही नहीं, इसलिए नहीं है क्योंकि जो मीटर जो सेंटीमीटर से बहुत बड़ा होता है उसका क्यूब डिनोमिनेटर में आके बैठा है, बहुत बड़ी चीज़ नीचे आके बैठ गई तो ओवरऑल ये यूनिट छोटी हो गई। वो क्यों छोटी हो गई हमें उससे मतलब नहीं है, हमें याद रखना है कि डेंसिटी में एम के एस यूनिट छोटी होती है। यहाँ पर एक बहुत बड़ी चीज़ डिनोमिनेटर में आके बैठ गई, इसने पूरी यूनिट को छोटा कर दिया, तो एम के एस यूनिट छोटी हो गई तो उसमें आंसर बड़ा आएगा। जो one gram per centimetre cube है वो thousand K G per metre cube है। मैं इनको थोड़ा सा विजुअलाइज भी करा देता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं विजुअलाइज भी करा देता हूँ कि वन सेंटीमीटर क्यूब यानी क्या। तो वन सेंटीमीटर क्यूब यानी एक ऐसा क्यूब जिसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट वन सेंटीमीटर है, एक ऐसा घन जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई वन सेंटीमीटर हो, उसको वन सेंटीमीटर क्यूब कहते हैं। और उसमें जो पानी आएगा उसकी मात्रा कितनी होगी, शायद वन ग्राम, थोड़ा सा पानी आएगा, छोटा सा क्यूब है। इसी तरह वन मीटर क्यूब देखते हैं क्या होता है। वन मीटर क्यूब यानी एक ऐसी टंकी जिसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट सब वन मीटर है। एक पानी की बड़ी सी टंकी, होली में जो आप खेलते हो ना दोस्त को, उसमें डुबकी लगा देते हो रंग भर के, उस टंकी में जो पानी आएगा वो कितना होगा? वो क्या एक लीटर होगा? एक लीटर से आप पानी की टंकी को भर देते हो क्या? वो शायद हजार बोतल आप उसमें खाली करोगे ना तब वो टंकी भरेगी। तो उस एक मीटर क्यूब में हजार किलो पानी आता है। इसलिए एक सेंटीमीटर क्यूब में एक सेंटीमीटर क्यूब में जो पानी आता है उसकी मात्रा वन ग्राम है, और एक मीटर क्यूब में जो पानी आता है उसकी मात्रा हजार किलोग्राम है। आप ये बोलो या ये बोलो, डेंसिटी के लिहाज से दोनों बराबर हैं। एक मीटर क्यूब में हजार किलो पानी आएगा, एक लीटर की बोतल से तो वो टंकी भरेगी नहीं, एक लीटर की हजार बोतल आपको उसमें डालनी पड़ेगी तब वो टंकी भरेगी। सो एनीवे ये आप ध्यान रख लीजिए कि एक सेंटीमीटर क्यूब यानी ये, इसमें जो पानी आता है वो वन ग्राम है। एक मीटर क्यूब यानी बड़ी सी टंकी, उसमें जो पानी आता है वो हजार किलो है। तो one gram per centimetre cube is equal to thousand K G per metre cube. और अब मैं फाइनली आपके सामने आखिरी एप्लीकेशन इसकी प्रस्तुत कर रहा हूँ Dimensions के चैप्टर की, और वो है टू डिराइव न्यू फॉर्मूले, नए फॉर्मूले। रिसर्च टूल में ये काम आता है। मतलब इस चैप्टर में बैठ के हम आगे आने वाले किसी भी चैप्टर का फॉर्मूला लगभग डिराइव कर सकते हैं। तो ये तो खैर बहुत ही यूजफुल मेथड हुआ, बहुत ही यूजफुल मेथड हुआ। एग्जाम में भी थोड़ा बहुत तो ये काम का है ही, इस पे भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो देखिए इसको हम सीधे क्वेश्चन से ही डिस्कस कर लेते हैं। हम कहते हैं सपोज क्वेश्चन ये है कि let energy of a particle, let energy of a particle depend on, एक पार्टिकल की ऊर्जा हम मान लेते हैं कि वो मास ऑफ the particle पे डिपेंड करता है, कण के द्रव्यमान पर डिपेंड करता है, mass of the particle mass of the particle and velocity of light, प्रकाश के वेग पर निर्भर करता है। सपोज ऐसा है कि एक पार्टिकल की एनर्जी, द्रव्य ऊर्जा, एक कण की ऊर्जा कण के द्रव्यमान पर और प्रकाश के वेग पर निर्भर करती है। Find a relation between them dimensionally. Dimension की मदद से पूरा फॉर्मूला निकाल दीजिए। ये वही फॉर्मूला है जिसे आइंस्टीन थियरी ऑफ रिलेटिविटी कहा जाता है। आइंस्टीन को जिस फॉर्मूले को निकलने में निकालने में बहुत समय लगा और बहुत दिमाग लगा, उसको हम लोग डायमेंशन के चैप्टर से ही बैठ के निकाल देंगे, इसीलिए है तो बड़ा महत्वपूर्ण। हम कहते हैं कि मान लेते हैं कि एनर्जी का फॉर्मूला है m to the power x और c to the power y। आपने कहा ना एनर्जी मास पे और वेलोसिटी पे डिपेंड करती है, तो एनर्जी का फॉर्मूला है mass to the power x and c to the power y, ऐसा मान लेते हैं। फिर हम कुछ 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 करेंगे Dimensions के दृष्टि से, फिर x और y की वैल्यू निकाल के वापस यहाँ डाल देंगे। कुछ करेंगे, x y निकालेंगे और वापस यहाँ डाल देंगे, तो पूरा फॉर्मूला बन जाएगा। ये तरीका है। ये इक्वेशन हम वन मान लेते हैं। अब हमारा काम यह है कि इसमें एल एच एस में और आर एच एस में सबके Dimensions फैला दो, सबके Dimensions फैला दो। ये m one L को टी माइनस टू हो गया, ये m का पावर x हो गया, वेलोसिटी को एल टी माइनस वन लिखो और ये पावर y लिखो। सबके Dimensions फैला दो। इधर तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, पर इधर आर एच एस में आप फिर सारे m के टर्म, अगर m यहाँ भी आ रहा है, m यहाँ भी आ रहा है, तो m का एक टर्म बनाना। अगर l यहाँ दो तीन जगह आ रहा है तो l का एक टर्म बनाना, t यहाँ दो तीन जगह आ रहा है तो t का एक टर्म बनाना। यहाँ m का एक पद है, यहाँ l का एक पद है, यहाँ t का एक पद है, तो यहाँ भी मेरे पास m का एक पद होना चाहिए, l का एक पद होना चाहिए और t का एक पद होना चाहिए। अभी तो शायद ये थोड़ा सरल है, तो ये mx हो गया, ly हो गया और t minus Y हो गया। ऐसा ही फाइनली हमारे पास किसी बड़े सवाल में भी ऐसा ही होता है कि हम यहाँ क्लब कर लेते हैं सिमिलर टर्म को, m के सारे पद इकट्ठे करके एक बना लेते हैं, l के सारे पद L H R H S में इकट्ठे करके एक बना लेते हैं और t के सारे पद इकट्ठे करके एक पद बना लेते हैं। अब हमारा ये कहना है कि अगर ये इक्वेशन डायमेंशनली सेम है, फॉर्मूला जो यहाँ है वही इसका भी है, सेम चीज़ है अगर, तो इनके Dimensions सेम होने चाहिए। एल एच एस के डायमेंशन, आर एच एस के डायमेंशन सेम होने चाहिए। इसको हम थोड़ा और एक स्टेटमेंट आगे चल के बोल रहे हैं कि इंडिपेंडेंटली यहाँ m का पावर और इंडिपेंडेंटली यहाँ m का पावर सेम होना चाहिए, इंडिपेंडेंटली यहाँ L का पावर और इंडिपेंडेंटली यहाँ L का पावर सेम होना चाहिए, स्वतंत्र रूप से यहाँ t की घात और यहाँ t की घात सेम होनी चाहिए, तभी तो ये सेम हुई ना।
होमोजेनिटी से हमें यही समझ में आता है कि डायमेंशन दोनों तरफ के सेम है तो इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है, और इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है तो इंडिपेंडेंटली m का पावर दोनों तरफ सेम होना चाहिए, इंडिपेंडेंटली L का पावर दोनों तरफ सेम होना चाहिए और इंडिपेंडेंटली T का पावर दोनों तरफ सेम होना चाहिए। जब हम इन्हें इक्वेट करते हैं तो हमारे पास सामान्यतः तीन इक्वेशन बन जाती हैं। M का पावर मैंने यहाँ दोनों तरफ इक्वेट किया तो x is equal to one, L का पावर इक्वेट किया तो y is equal to two, और मैं इसका भी पावर इक्वेट करता तो भी उससे मुझे y ही मिलता। ये मेरे पास x और y की वैल्यू मिल गई। मैं इनको वापस वहां डाल दूंगा तो एनर्जी का फॉर्मूला बन जाएगा m one C two, m c square. Energy का फॉर्मूला है एम सी स्क्वायर। यही ये फॉर्मूला आपने डिराइव कर लिया, आप भी आइंस्टीन बन गए। ऑलराइट, काम क्या, काम की बात क्या है कि आप इधर तो Dimensions लिखते हो, इधर सबको फैला लेते हो, फिर सारे m के पद इकट्ठे करके m का एक पद बना लेते हो, सारे L के पद इकट्ठे करके L का एक पद बना लेते हो, सारे T के पद इकट्ठे करके T का एक पद बना लेते हो, फिर m का पावर यहाँ और m का पावर यहाँ इक्वेट करके एक इक्वेशन बनाते हो, L का पावर इक्वेट करके यहाँ और यहाँ एक इक्वेशन बनाते हो, T का पावर यहाँ और यहाँ इक्वेट करके एक इक्वेशन बनाते हो। हमारे पास फाइनली तीन इक्वेशनें बन जाएंगी और फिर इन तीन इक्वेशनों को सॉल्व करके हम x, y, z जो भी हमारे अननोन हैं उनको निकालेंगे और फर्स्ट इक्वेशन में डाल देंगे। ना ये काम भी बड़ा पेशेंस मांगता है और इनके हालांकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को हैंडल करने के तरीके थोड़े आसान ही हैं, जब ऑप्शन आपके पास हो तो पूरा सवाल करना नहीं पड़ता, पर अभी तो आप पूरा सवाल करने की ही प्रैक्टिस डालिए शुरू में। बाद में हम किसी और वीडियो में क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और उसमें आपको बताएंगे कि जब चार ऑप्शन सामने हो तो पूरा सवाल सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, एक इक्वेशन या दो इक्वेशन बनाने से ही अपन आंसर को ढूंढ लेते हैं, तीसरी इक्वेशन की तो कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ती। पर इसको सीखिए ज़रूर, क्योंकि इससे आपकी साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने का जो डर है वो ख़त्म हो जाएगा। मैं यहाँ थोड़ा बताता हूँ आपको tips for solving tips for solving three simultaneous linear equations. ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है। AIIMS के एग्ज़ाम की बात करें तो वहाँ सारा खेल ही इस बात का है, आपको इक्वेशन बनाते आनी चाहिए सबसे पहले सवाल पढ़ के, फिर उन इक्वेशनों को सॉल्व करते आने चाहिए, और फिर वहाँ खैर कैलकुलेशंस भी बहुत तगड़ी लंबी कैलकुलेशंस आ रही हैं। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन को आप जितना स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं उतना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। खैर अगर तीन साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस हैं तो उन्हें सॉल्व कैसे किया जाता है। मान लीजिए कुछ इक्वेशन ऐसी है x plus y plus z is equal to zero, ये एक इक्वेशन है, two x minus y minus z is equal to two. Z को हम लोग ऐसा लिख देते हैं ताकि z में और टू में कंफ्यूजन ना हो, z का ही हम पेट काट देते हैं ताकि z में और टू में कंफ्यूजन ना हो। और ऐसे ही कुछ x Y z में एक और भी कुछ इक्वेशन है, x Y z में एक और भी कुछ इक्वेशन है, five x plus two y minus three z is equal to seven. ये तीन इक्वेशन है मान लीजिए, और हमें इनको सॉल्व करके एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है। तो मन तो नहीं करता, लगता तो है कि भाग जाओ इससे, मत करो इसको, पर इसको करोगे तो ही कुछ बड़ा कर पाओगे। अगर कुछ बड़ा करना है तो इससे डर इसका निकाल दीजिए। सिस्टमैटिक तरीका है इसको सॉल्व करने का, ध्यान से सुनिए, एक दो बार रिवाइंड करके सुनिएगा, आप पकड़ लेंगे कि क्या है। करना हमें ये होता है कि इन दो इक्वेशनों की मदद से हम पहले z eliminate कर देते हैं और x और y में एक नई इक्वेशन लिख लेते हैं। पूरा सॉल्व करके नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ स्टेप्स बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। हम इन दोनों में से किसी एक वेरिएबल को ख़त्म कर देते हैं। हम y को ख़त्म कर सकते हैं या हम z को ख़त्म कर सकते हैं। इन्हें ऐड कर दीजिए, इन्हें ऐड कर दीजिए कुछ। जैसे हमने इन दोनों में से z को एलिमिनेट किया, इन दोनों में से अगर z को एलिमिनेट करेंगे तो हमारे पास x और y में एक इक्वेशन आ जाएगी। हमारे पास कुछ ऐसी इक्वेशन आ जाएगी a x plus b y is equal to कुछ c, ये हमारी चौथी इक्वेशन आ जाएगी। पहली और दूसरी में से z को एलिमिनेट करो और ये इक्वेशन प्राप्त करो। इसी तरह दूसरी और तीसरी इक्वेशन में से फिर से z को एलिमिनेट करो, इस इक्वेशन को शायद थ्री से मल्टीप्लाई करो और फिर आपस में माइनस करो तो ये z का टर्म कैंसिल हो जाएगा। इन दोनों में से फिर से z cancel करो और कुछ dx plus E y is equal to f, ये फिर से इक्वेशन प्राप्त करो। ध्यान से सुनिए फिर से क्या है, इन दोनों में से मैंने किसी एक वेरिएबल को खत्म कर दिया, फिर इन दोनों में से भी उसी वेरिएबल को खत्म कर दिया। अब मेरे पास सेम दो वेरिएबल x और y में दो इक्वेशंस हैं। पॉइंट है कि हमें सेम दो वेरिएबल x और y में सेम दो दो इक्वेशन प्राप्त करनी है। अगर x और y में मेरे पास दो इक्वेशन है तो अब फाइनली मैं यहाँ से y eliminate कर दूंगा, x निकल आएगा। फिर से सुनिए, इन दोनों में से x को एलिमिनेट, सॉरी z को एलिमिनेट करा, ये आया। किसी भी एक को एलिमिनेट कर सकते हैं। मैं ऐसा भी कर सकता हूँ, इन दोनों में से x को एलिमिनेट कर दूं, y z में y और z में एक इक्वेशन यहाँ से बनाऊं, फिर y और z में एक इक्वेशन इन दोनों से भी बनाऊं। पहले वन और टू में से x को एलिमिनेट किया, y और z में एक रिलेशन बनाया, फिर टू और थ्री, टू दो बार यूज हो गई, टू और थ्री में से भी हमने x को एलिमिनेट किया, y और z में एक रिलेशन बनाया। हमारे पास सेम दो वेरिएबल में सेम दो वेरिएबल में सेम दो चर राशियों में दो इक्वेशन होनी चाहिए। अब इसके बाद थ्री वेरिएबल्स के बजाय हमारे पास टू वेरिएबल्स की इक्वेशन बची है। अब इसमें से आप y eliminate कर दीजिए, x निकल आएगा, x निकल आएगा, इसमें डाल दीजिएगा y निकल आएगा, y निकल आएगा, किसी भी एक इक्वेशन में डाल दीजिए z निकल आएगा। इस तरह से x y z तीनों आप हल कर लेंगे।
अगर सपोज जिस क्वांटिटी को हम निकाल रहे थे जिस क्वांटिटी को हम निकाल रहे थे ए, वो सपोज प्रोपोर्शनल थी b to the power x, c to the power y और d to the power z के। ए हम निकाल रहे थे एनर्जी जैसे हमने निकाली थी, सपोज वो b के पावर x पर डिपेंड करती है, c के पावर y पर डिपेंड करती है और d के पावर z पर डिपेंड करती है। तो आप इसको पूरा फैलाइएगा, इनको पूरा फैलाइएगा, b का डायमेंशन लिखिए, c का डायमेंशन लिखिए, d का डायमेंशन लिखिए, फिर सारे m यहाँ इन तीनों के m एक जगह इकट्ठे करिए, इन तीनों के l एक जगह इकट्ठे करिए लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स के मुताबिक, इन तीनों के t एक जगह इकट्ठे करिए, फिर वहां का m और यहाँ का m equate करिए, वहां का l और यहाँ का l equate करिए, यहाँ का t और यहाँ का t equate करिए, तीन इक्वेशन बनाइए। इन तीन साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस को फिर आप सॉल्व करिए, x y z निकालिए और वापस इस इक्वेशन में डाल दीजिए, तो हम कहेंगे कि हमने नया फॉर्मूला डिराइव कर लिया है। I think that is all for now. ये चैप्टर हमारा समाप्त होता है। इसके गाइड्स के आपको क्वेश्चंस स्वयं करने होंगे और जल्दी फ्रस्ट्रेट मत होइएगा। अगर ये इस ऑडियो को दो तीन बार, वीडियो को दो तीन बार सुनिए, फिर गाइड करिए। गाइड में कोशिश करिए कि थियरी के सवाल नहीं करने हैं, थियरी के सवाल नहीं करने हैं, केवल न्यूमेरिकल करिए। और न्यूमेरिकल में थोड़ा पेशेंस रखिए। अगर एक बार में एक सवाल नहीं बन रहा है तो उसे छोड़ के आगे किसी सवाल पे चले जाइए। दो चार पांच सवाल करने के बाद जब आप वापस इस सवाल पे आएंगे ना, तो ये सवाल बनेगा, ज़रूर बनेगा और इसी से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो प्रैक्टिस आपको ही करनी है। Thank you. Anil Agarwal, Tripti Agarwal classes, Bhopal.